अब प्लेटिंग कर देंगे इनकी। ये चीले बहुत ही टेस्टी बने हैं। इनको मैंने दही के साथ सर्व किया है। इनको किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। नमस्ते, मैं सुमनलता दीक्षित। आज मैं अपनी किचन में इस घिए से पूरे परिवार के लिए हेल्दी नाश्ते की रेसिपी शेयर करूँगी। चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। इसको बनाने के लिए ये छोटा सा घिया है, लगभग 250 ग्राम के बराबर है। इसको छील के धो के ले लिया है और अब इसको कद्दूकस कर लेंगे। मिक्सिंग बाउल में 1 कप कद्दूकस किया हुआ घिया डालेंगे, 3/4 कप बेसन, एक मीडियम प्याज कटा, 3 बड़े चम्मच धनिया कटा, 2 कटी हरी मिर्चें, कद्दूकस किया अदरक आधा छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच, चौथाई चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, चौथाई चम्मच गर्म मसाला। सबको मिक्स करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब कर देना, बेल को प्रेस कर देना, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर देना और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना ये रेसिपी आपको कैसी लगी। पानी डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करके थिक बैटर बनाएंगे। इस तरह से गैस के ऊपर तवे को रख के घी या तेल से ग्रीस करेंगे। बैटर डालेंगे, इसको फैलाएंगे, नीचे से सिक जाने पर पलटेंगे, घी स्प्रेड करेंगे, दोनों तरफ से सिक जाने पर प्लेट में निकालेंगे। दूसरा बनाने के लिए बैटर डालेंगे, फैलाएंगे इसको, नीचे से सिक जाने पर पलटेंगे, घी स्प्रेड करेंगे। ये भी पक चुका है, इसको भी प्लेट में निकालेंगे, बैटर डालेंगे, सबको इसी तरह से बना लेंगे। सारे बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए मिलते हैं एक अच्छी सी नई रेसिपी के साथ। बाय।